दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका चैनल पे जिसका नाम है Gautamonlinestudy. आज का हमारा मैथ का टॉपिक है नेक्स्ट Numbersystem. अभी हमारा जो आपका टाइम एंड वर्क है कंप्लीट नहीं हुआ है, साथ ही साथ हम Numbersystem को भी कवर करेंगे और टाइम एंड वर्क का भी सीरीज आपके लिए कंटिन्यू रहेगा। ठीक है, सभी यहाँ पे मैथ के चैप्टर आपको प्रोवाइड होने वाले हैं।
जितने भी आपके वर्ग तीन
के एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ MP police, MPSI and other competitive exam के लिए। तो चलिए आज का हमारा बेसिक ये हमारा वीडियो है जिसमें कि हम सभी डिफिनेशंस को क्लियर करेंगे, जितने भी आपके इसमें इंपॉर्टेंट डिफिनेशंस हैं। अगर आप इन डिफिनेशंस को अच्छे से समझ, समझ लेंगे पहले से तो आपको क्वेश्चन करने में आसानी होगी। ठीक है, तो चलिए सबसे फर्स्ट है हमारा प्राकृतिक संख्याएं, नेचुरल नंबर्स क्या होती हैं। नेचुरल नंबर्स क्या होती है, प्राकृतिक संख्याएं क्या होती है। जिन संख्याओं से गिनती की शुरुआत की जाती है या गिनती की क्रिया की जाती है वे सभी आपकी कहलाती हैं प्राकृतिक संख्याएं। ठीक है, नेचुरल नंबर कहलाती हैं। जैसे कि एग्जाम्पल की बात करें तो 1 2 3 4 5 ये सब क्या है, ये सब आपके प्राकृतिक संख्याएं हैं, नेचुरल नंबर है। ठीक है, तो ये आपने हो गई आपकी प्राकृतिक संख्याएं। अब पूर्ण संख्याएं की बात करें, होल नंबर्स क्या होती है, पूर्ण संख्याएं। तो देखिए प्राकृतिक संख्याओं के समुच्चय में जीरो या शून्य, शून्य शामिल करने पर जो पूर्ण संख्याओं का जो समुच्चय बनता है, अर्थात जैसे कि 0 1 2 3 4 हो गया, ये सब क्या है, ये सब आपकी आदि, ये सब क्या है, ये आपके पूर्ण संख्याएं हैं, होल नंबर हैं। ठीक है, प्राकृतिक संख्याओं के जो समुच्चय में शून्य शामिल करने पर जो पूर्ण संख्याओं का समुच्चय बनता है वो आपका होता है पूर्ण संख्याएं। ठीक है, ध्यान देने योग्य यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट फैक्ट आपका ये बनता है कि इसको ध्यान रखिएगा कि आपका जो जीरो होता है, जो शून्य होता है, ये प्राकृतिक संख्या नहीं है। तो इस पॉइंट को आप जरूर यहाँ पे ध्यान रखें। ठीक है, चलिए अगला देखिए आता है आपका सम संख्याएं, इवन नंबर्स क्या होती है। इवन नंबर्स क्या होती है, देखिए वे प्राकृतिक संख्याएं जो दो से विभाज्य हों, जो दो से विभाज्य हों उन्हें हम सम संख्याएं कहते हैं। जैसे कि 2 हो गया, 4 हो गया, 6 हो गया, 8 हो गया, ये सब क्या है, 2 4 6 8। फिर इसी तरह से आगे की सीरीज आपके लिए जो यहाँ पे कंटिन्यू रहेगी, तो यहाँ पे 2 4 6 8 ये क्या है, सम संख्या है। तो वे प्राकृतिक संख्याएं जो दो से विभाज्य हों उन्हें हम सम संख्याएं कहते हैं। अब जैसे कि आपकी विषम संख्याएं हो गई, ओड नंबर, ओड नंबर क्या कहलाती हैं, तो वो प्राकृतिक संख्याएं जो दो से विभाज्य नहीं हो उन्हें हम विषम संख्याएं कहते हैं। ठीक है, जो दो से विभाज्य होती हैं वो सम संख्याएं इवन नंबर्स होती हैं, जो दो से विभाज्य नहीं हो वो आपके ओड नंबर्स होती है। ओड नंबर कौन सी होती हैं, जैसे कि 1 3 5 7, ये क्या हो गया आपका 1 3 5 7 9, इस तरह से जो आपके होंगे ये क्या है, ये आपके ओड नंबर है। ठीक है, एंड 2 4 6 8 ये आपके इवन नंबर है। ठीक है, चलिए आगे देखिए क्या होता है, रूढ़ या भाज्य संख्या है। प्राइम नंबर्स क्या होती हैं, रूढ़ या भाज्य संख्या है।
एक से बड़ी, एक से बड़ी प्राकृतिक संख्याएं जो एक या अपने को छोड़कर किसी दूसरी संख्या से विभाज्य ना हो, जो एक से खुद से या एक या अपने को छोड़कर किसी दूसरी संख्या से विभाज्य ना हो, वो आपके कहलाते हैं प्राइम नंबर। जैसे हो गया टू हो गया, थ्री हो गया, फाइव हो गया, सेवन हो गया, ये क्या है, ये एक से होंगी या आप एक से बड़ी प्राकृतिक संख्या जो एक या अपने को छोड़कर किसी दूसरी संख्या से विभाज्य ना हो, वो होती है आपके प्राइम नंबर्स, ठीक है, रूढ़ या भाज्य संख्या है। अब देखिए आगे क्या है, यौगिक या भाज्य संख्या है, यानी कि कंपोजिट नंबर क्या होता है। कंपोजिट नंबर देखिए बात करें, वे प्राकृतिक संख्याएं जो एक या अपने को छोड़कर किसी दूसरी संख्या से विभाज्य हों, ठीक है, एक या खुद से अपने को छोड़कर जो दूसरी संख्या से विभाज्य हो वो आपकी होती हैं कंपोजिट नंबर। जैसे कि फोर हो गया, सिक्स हो गया, एट हो गया, नाइन हो गया, टेन हो गया, ये सब क्या है, ये आपके कंपोजिट नंबर है जो एक या अपने को छोड़कर किसी दूसरी संख्या से विभाज्य होती हैं, ठीक है। तो चलिए आगे देखिए, नेक्स्ट नेक्स्ट है आपके असहभाज्य संख्या है, को प्राइम नंबर्स। को प्राइम नंबर्स क्या होती हैं, देखिए असहभाज्य संख्याएं जो होती हैं को प्राइम नंबर्स, वे दो प्राकृतिक संख्याएं जिनका जो महत्तम समापवर्तक है एच सी एफ, जो highest common factor, H C F का फुल फॉर्म यहाँ पे होता है, तो ये जो एच सी एफ है एक हो या असहभाज्य संख्या कहलाती है, ठीक है। वे दो प्राकृतिक संख्याएं जिनका महत्तम समापवर्तक एक हो वो आपके असहभाज्य संख्याएं कहलाती है। जैसे कि फोर एंड नाइन, ये क्या है, ये आपके असहभाज्य संख्या है, यानी कि को प्राइम नंबर्स हैं, ठीक है। चलिए फिर देखिए अत्रिभाज्य संख्याएं क्या होती हैं, प्राइम ट्रिपलेट नंबर्स क्या होती हैं। तो अत्रिभाज्य संख्याएं जो होती हैं प्राइम ट्रिपलेट नंबर्स, वे तीन प्राकृतिक संख्याएं जिनका महत्तम समवर्तक जो होता है आपका एक हो, वो आपके अत्रिभाज्य संख्याएं कहलाती हैं, ठीक है। वे तीन प्राकृतिक संख्याएं यहाँ पे आपको ध्यान देना है डेफिनेशन में, वे तीन प्राकृतिक संख्याएं जिनका महत्तम समावर्तक एक हो अत्रिभाज्य संख्याएं कहलाती है, प्राइम ट्रिपलेट नंबर्स कहलाती है। जैसे कि एग्जांपल की बात करें तो एट, नाइन एंड ट्वेंटी फाइव ये क्या है, ये आपकी अत्रिभाज्य संख्याएं हैं। तो तीन प्राकृतिक संख्याएं यहाँ पे ध्यान देना है डेफिनेशन में। फिर होता है आपका परिमेय संख्या होता है, एक रेशनल नंबर्स होता है परिमेय संख्या। ये क्या होता है, देखिए परिमेय संख्या क्या होती है, एक पूर्णांक को दूसरे पूर्णांक से, एक पूर्णांक को दूसरे पूर्णांक शून्य के अलावा, ध्यान दीजिएगा, एक पूर्णांक को दूसरे पूर्णांक से भाग देने पर जो लघुत्तम रूप प्राप्त होता है उसे हम परिमेय संख्या कहते हैं। एग्जाम्पल में अगर हम बात करें तो p upon q, यहाँ पे q is not equal zero, ये आपको यहाँ पे मेंशन रहेगा, ठीक है। तो p upon q ये क्या है, ये एक परिमेय संख्या है। अब यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पे एक बनता है, ध्यान देने योग्य तथ्य जो बनता है कि पूर्णांकों और भिन्नों को एकत्रित करने पर परिमेय संख्याओं का समुच्चय बनता है, ठीक है। तो यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आप ध्यान रखिएगा। ये सब यूज कैसे होंगे डेफिनेशंस, हम आगे जब क्वेश्चन करेंगे तो आपको यहाँ पे सब कुछ क्लियर हो जाएगा। आज कंप्लीट यहाँ पे हम आपके डेफिनेशंस बेसिक आपके क्लियर करने वाले हैं। तो अपरिमेय संख्याएं क्या होती हैं, इरेशनल नंबर्स क्या होती हैं। देखिए अपरिमेय संख्याएं वह वास्तविक संख्या वह वास्तविक संख्या जो परिमेय संख्या नहीं हो वो आपकी अपरिमेय संख्या कहलाती है। जैसे कि root two, root three, root one by two, root five by three या पाई, ये क्या है, ये सभी आपके अपरिमेय संख्या है, ठीक है। तो जो परिमेय संख्या नहीं होती वो अपरिमेय संख्या होती है, जो रेशनल नंबर नहीं होती है वो इरेशनल नंबर होती है। ध्यान देने योग्य तथ्य यहाँ पे ये बनता है कि अपरिमेय संख्या नॉन रिकरिंग तथा नॉन टर्मिनेटिंग होती है, अर्थात दशमलव के रूप में बदलने पर ना तो ये रिकरिंग के रूप में आती है, ना ही इनका कोई निश्चित अंत होता है। तो ये यहाँ पे इंपॉर्टेंट फैक्ट बनता है। और अपरिमेय संख्या क्या होती है, जो परिमेय संख्या नहीं हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, धनात्मक एवं ऋणात्मक पूर्णांक यानी कि पॉजिटिव एंड निगेटिव इंटीजर्स, ये क्या होते हैं, पॉजिटिव एंड निगेटिव इंटीजर्स। देखिए पूर्ण संख्याएं जो वन टू थ्री फोर फाइव हैं इनको धनात्मक पूर्णांक कहा जाता है। यदि इन्हें हम plus one plus two plus three plus four plus five भी लिखे लिखते हैं तो इसमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। तो पूर्ण संख्याएं जो वन टू थ्री फोर five इनको धनात्मक पूर्णांक कहा जाता है। अब जैसे कि धन पूर्णांक है प्लस ए के योज्य प्रतिलोम क्या हो जाएगा, योज्य प्रतिलोम माइनस ए, इसको हम क्या कहते हैं, ऋणात्मक पूर्णांक कहते हैं। अब जैसे कि वन टू थ्री फोर फाइव है, इसका जो योज्य प्रतिलोम हो जाएगा क्या हो जाएगा, minus one minus two minus three minus four minus five, ये क्या है, ये आपका ऋणात्मक पूर्णांक है। तो यहाँ पे इस डेफिनेशन से आपका क्लियर हो जाएगा कि पॉजिटिव इंटीजर्स क्या होता है, निगेटिव इंटीजर्स क्या होता है, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं वास्तविक संख्या, रियल नंबर्स। वास्तविक संख्याएं क्या होती हैं, देखिए परिमेय और अपरिमेय ये दोनों संख्याओं को जब सम्मिलित रूप देते हैं तो ये आपके वास्तविक संख्याएं कहलाती हैं, ठीक है। परिमेय तथा अपरिमेय संख्याओं को सम्मिलित रूप से वास्तविक संख्याएं कहलाती हैं, रियल नंबर्स कहलाते हैं। अब हम बात करें अवास्तविक संख्याएं या काल्पनिक संख्याएं यानी कि इमेजिनरी नंबर्स क्या होती हैं, अवास्तविक संख्याएं या काल्पनिक संख्याएं। देखिए जो संख्याएं वास्तविक नहीं हैं उन संख्याओं को काल्पनिक संख्या कहते हैं, ठीक है। जो संख्याएं वास्तविक नहीं हैं उन संख्याओं को हम काल्पनिक संख्या कहते हैं। जैसे कि minus root three, minus root seven, minus root eighteen, ये सब क्या है, ये सब आपके अवास्तविक या काल्पनिक संख्या यानी कि इमेजिनरी नंबर्स हैं जो वास्तविक नहीं होती हैं, ठीक है, जो रियल नहीं होती वो आपकी इमेजिनरी होती हैं, ठीक है। चलिए आगे आगे देखिए जोड़ का तत्समक रूप, आइडेंटिटी एलिमेंट ऑफ एडिशन, ये क्या होता है, जोड़ का तत्समक रूप, आइडेंटिटी एलिमेंट ऑफ मल्टीप्लिकेशन यहाँ पे नहीं होगा, एडिशन होगा, ठीक है। तो किसी संख्या में यहाँ पे एक से जो आपका जोड़ जो प्लस करने पर उस संख्या में कोई अंतर नहीं आता है, इसलिए एक को यहाँ पे जो जोड़ का तत्समक कहते हैं, ठीक है, एक को यहाँ पे जोड़ का तत्समक कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप ये डिफिनेशन थोड़ा सा आपका यहाँ पे मिसप्रिंट है, इस डेफिनेशन को अभी यहाँ पे आपको स्किप करना है क्योंकि इसमें यहाँ पे जो जो मेन जो फैक्ट है यहाँ पे आपको नहीं लिखा गया है, तो इस तरह से बताने में आपको क्लियर नहीं होगा, ठीक है। तो इसको हम अलग से आपको नेक्स्ट पार्ट इसको क्वेश्चन करेंगे तो हम यहाँ पे आपको ये इसके बारे में बताएंगे कि जोड़ का तत्समक क्या होता है, identity element of addition and आपके जो identity element of element of multiplication क्या होता है, ठीक है।
तो इन दोनों को हम आगे डिस्कस करेंगे जब हम आपको डिटेल करेंगे। आपको अभी यहाँ पे हम इसके बारे में बता देते हैं कि जोड़ का प्रतीप या प्रतिलोम अवयव क्या होता है, inverse element of admission addition क्या होता है। देखिए, जोड़ का जोड़ का प्रतीप या प्रतिलोम अवयव जो होता है, प्रत्येक परिमेय संख्या ए के लिए परिमेय संख्या माइनस ए मिलती है, जहां a plus minus a equal minus a plus a, ये आपके बराबर है जीरो के। तो माइनस ए को ए का जोड़ का प्रतीप अवयव कहा जाता है, ठीक है। तो ये होता है आपका इनवर्स एलिमेंट ऑफ एडिशन, यानी कि जोड़ का प्रतीप या प्रतिलोम अवयव। फिर नेक्स्ट है आपका गुणा का प्रतीप या प्रतिलोम अवयव जो होता है, इनवर्स एलिमेंट ऑफ मल्टीप्लिकेशन। तो यहाँ पे शून्य को छोड़कर जो प्रत्येक परिमेय संख्याएं हैं, शून्य को छोड़कर जो प्रत्येक परिमेय संख्याएं हैं ए के लिए परिमेय संख्या वन बाई ए मिलती है। तो a into one by a equal one by a into a equal a आपको हो जाएगा वन के। तो ये क्या होता है, वन बाई ए को ए के गुणा का प्रति प्रतीप अवयव कहा जाता है, ठीक है। तो ये हो गया आपको गुणा का प्रतीप या प्रतिलोम अवयव। यहाँ पे दो डेफिनेशन हमने अभी आपके साथ डिस्कस नहीं की है, जो कि आगे इसमें जो सही फैक्ट लिखा नहीं था तो इसमें आपको बताने में क्लियर नहीं होगा, ठीक है। तो सब कुछ हम यहाँ पे आपके दो डेफिनेशंस को आगे नेक्स्ट पार्ट में क्लियर कर देंगे, जिससे कि आपको कंप्लीट यहाँ पे ये हमारा Numbersystem आपको प्रोवाइड हो जाए, ठीक है। और जब क्वेश्चन करेंगे तो क्वेश्चंस का जितने भी आपके वीडियो प्रोवाइड हो सभी वीडियो को जरूर वॉच करें। बेसिक टू मॉडरेट करेंगे हर तरह के क्वेश्चन, जिस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनने वाले हैं। तो यहाँ पे वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आपने सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि जितने भी वीडियो आए सभी का आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.